Hi friends, welcome on YourPedia and ECP, and uh, my this video is related to the topic that is uh, current issues uh, related to environment. And uh, ये जो आपका एग्ज़ाम है हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन का असिस्टेंट एनवायरनमेंट इंजीनियरिंग वाला जो एग्ज़ाम निकला है उससे रिलेटेड ये आपका सिलेबस का एक टॉपिक है। And current environmental issues in India ये आपका टॉपिक है, जिसमें uh, से एक छोटा सा टॉपिक लास्ट में urban resources, concept of smart city, उसी से रिलेटेड आपका टॉपिक है। तो ये जो concept of smart city, urban, urban sprawling, urban growth, urban resources, carrying capacity, ये उससे रिलेटेड आपका सारे का सारा टॉपिक है। ये current environmental issues in India, इसको हमने पांच लेक्चर्स में कवर किया है और ये जो डॉक्यूमेंट है ये आपका प्री एंड मेंस दोनों के लिए सफिशिएंट है। प्री में जो सौ क्वेश्चन आएंगे और आपको <clears throat> सौ क्वेश्चन को सॉल्व करना है, वो ऑब्जेक्टिव टाइप एमसीक्यू है जो अप्रैल में आपका एग्जाम है। उसमें जो मैंने रेड मार्क कर रखा है इंफॉर्मेशन, उससे रिलेटेड आपको प्रिपरेशन करना है। जो डिटेल में डॉक्यूमेंट है वो मेंस के लिए आपको पढ़ना है, उसका अंदर जो क्वेश्चंस की फॉर्म में, जैसे तुम्हारा प्री हो जाएगा आपको कैसे क्वेश्चन का आंसर लिखना है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन ये डॉक्यूमेंट प्री और मेंस दोनों के लिए है। अब इसमें जो urbanization, urban sprawling, growth, concept of smart city, urban resource, ये सारे का सारा जो टॉपिक है ये बेसिकली डाटा ओरिएंटेड टॉपिक है। इसमें से काफी क्वेश्चंस डाटा ओरिएंटेड क्वेश्चंस हैं जहां से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो आपको उसका प्रिपरेशन करना है। Urbanization को डिफाइन कैसे करते हैं? बेसिकली किसी पर्टिकुलर प्लेस की पॉपुलेशन रूरल एरिया से अर्बन की तरफ चले जाना या अर्बन की पॉपुलेशन बढ़ जाना। अर्बन एरिया शहरी एरिया को बोलते हैं और गांव के एरिया को रूरल बोलते हैं, आप जानते हैं उसको। तो रूरल से शहरों की तरफ लोगों का चला जाना, माइग्रेट हो जाना या पॉपुलेशन बढ़ जाना, उसको urbanization बोलते हैं। और इसके दो कारण होते हैं। एक तो कारण है नेचुरल पॉपुलेशन बढ़ जाना। इंडिया की पॉपुलेशन वैसे भी बढ़ रही है, जैसे सपोज आप किसी सिटी में रहते हैं, उस सिटी में लोगों की पॉपुलेशन वैसे भी बढ़ रही है, कि बाहर से नहीं आ रहे पर वैसे भी पॉपुलेशन बढ़ रही है, उसको बोलते हैं नेचुरल ग्रोथ। एक और होता है कि जैसे जैसे लोग ज़्यादा फैसिलिटीज़ चाहते हैं, हेल्थ फैसिलिटी, एजुकेशन वगैरह फैसिलिटी चाहते हैं, तो लोग गांव से शहर की तरफ चलते हैं, उसको माइग्रेशन बोलते हैं। तो जैसे दिल्ली का टिपिकल एग्जाम्पल जो है माइग्रेशन का है कि बहुत से ऐसे लोग जो गांव में रहते हैं वो शहरों की तरफ जाते हैं जॉब के लिए, एजुकेशन के लिए, हेल्थ के लिए। तो उसको उसका ये दूसरा जो रीज़न है वो आपका माइग्रेशन वाला रीज़न है। तो नेचुरल इंक्रीज हो सकती है, माइग्रेशन हो सकता है। माइग्रेशन भी पुल एंड पुश फैक्टर है। पुल फैक्टर मीन्स कि आप अर्बन लाइफस्टाइल के लिए अट्रैक्ट हो रहे हैं तो उसको पुल फैक्टर बोलते हैं। पुश फैक्टर मीन्स कि आप शहरों, आप गांव में नहीं रहना चाहते तो आपको पुश फैक्टर लगेगा, आप गांव से शहर की तरफ चलेंगे।
<clears throat> ये जो urbanization वाला कंसेप्ट है, ये जो टॉपिक है, ये ओनली इंडिया स्पेसिफिक हम नहीं पढ़ेंगे, इसको इंडिया प्लस ग्लोबल दोनों के हिसाब से हमें क्लब करना पड़ेगा। ग्लोबल के हिसाब से अगर देखा जाए कि पूरे वर्ल्ड में जितने भी कंट्रीज या कॉन्टिनेंट हैं उसमें सबसे ज़्यादा urbanization कहाँ पे है, तो सबसे ज़्यादा urbanization जो है वो नॉर्थ अमेरिका के अंदर है। नॉर्थ अमेरिका की पॉपुलेशन 82% पॉपुलेशन जो है वो अर्बन एरियाज में है। तो सबसे ज़्यादा जो है अर्बन रीजन वो नॉर्थ अमेरिका का है और सबसे कम जो है वो आपका अफ्रीका का है, जिसमें 43% पॉपुलेशन अर्बन एरियाज में है। और एशिया जो आ, हमारा कॉन्टिनेंट है जिसमें इंडिया भी आता है उसमें फिफ्टी परसेंट है, कम है। लेकिन ये इंडिया का बेसिकली वो नहीं है, डाटा नहीं है, ये डाटा एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। लेकिन इंडिया में 31% एज पर 2011 जो हमारा सेंसस है उसमें 31% ही हमारा शहरी पॉपुलेशन है। सो एशिया का 50% है और कमिंग जो 2050 तक मैक्सिमम ग्रोथ जो होने वाली है urbanization में वो एशिया कॉन्टिनेंट के अंदर ही होने वाली है, क्योंकि इसमें इंडिया है, चाइना है और उसमें सबसे ज़्यादा ग्रोथ होगा। वर्ल्ड urbanization प्रोस्पेक्ट्स एक निकल के आता है जिसको United Nation Department of Economic and Social Affairs UN DESA उसको निकालता है, Department of Economic and Social Affairs उसको निकालता है। और इंडिया, चाइना, नाइजीरिया 30% जो ग्रो करेगा टिल you know 2050 urbanization के अंदर। इसलिए आप समझ सकते हैं urbanization कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है इंडिया के लिए, कितना इंपॉर्टेंट ये डोमेन है, because अगले कुछ सालों में तुम्हें दिखेगा कि बहुत ज्यादा ग्रोथ है इंडिया के अंदर urbanization को लेके। We are the largest populated country now और उसमें वो चीज होगा। तो इंडिया, चाइना, नाइजीरिया में बहुत ज्यादा ग्रोथ होने वाला है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट डाटा कि सेंसस जो 2011 में हुआ था, हर 10 साल बाद होता है, 2021 में कोविड के चलते नहीं हो पाया। तो 2011 में जो सेंसस हुआ था उसके हिसाब से इंडिया की जो urbanization लेवल है वो 31% है। इसको याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप इस डायग्राम को देखेंगे तो इस डायग्राम के अंदर <clears throat> आपका 1950 से लेके 2050 तक 100 साल के अंदर हमारा urbanization का जो डाटा था 20% से कम था, और <clears throat> जो बेसिकली अभी हमारा अर्बन एरिया 20% से कम था, और ये अर्बन एरिया और रूरल एरिया जो था वो यहाँ पे था। ग्रीन जो है रूरल एरिया है, ये अर्बन एरिया है, और 2047 तक हम चाहते हैं कि बराबर हो जाए, 50% हो जाए। तो प्रेजेंटली अगर हम देखेंगे 2024 तक तो हम कहीं ना कहीं 31-32% के आसपास होवर कर रहे हैं। 2011 में हमने जो डाटा निकाला था तो 32% थे हम, 31% थे सॉरी। तो हम 2047, 100 इयर्स आफ्टर इंडिपेंडेंस हम चाहते हैं कि हम 50% लोग अर्बन एरिया में और 50% लोग रूरल एरिया में रहें। ये थोड़ा सा स्टैटिस्टिक्स है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
तीन तरह का डेटा, एक ग्लोबल कंट्रीज का डेटा, एक इंडिया का डेटा और इंडिया के डेटा में <clears throat> जो हमारा स्टेट्स का डेटा, कौन कौन सी स्टेट्स में urbanization ज्यादा है, कौन सी स्टेट्स में urbanization कम है, इसका डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। तो 75% अर्बन पॉपुलेशन इंडिया की ओनली 10 स्टेट्स में ही कवर हो जाती है। ये हैं वो 10 स्टेट्स। महाराष्ट्र सबसे आगे लीड है। मैक्सिमम लोग नंबर वाइज, मैक्सिमम लोग जो नंबर वाइज हैं वो महाराष्ट्र में हैं, जो स्टेट है महाराष्ट्र का उसमें मैक्सिमम नंबर है, followed by Uttar Pradesh number. लेकिन परसेंटेज में अलग टर्म है, तो परसेंटेज में हम बाद में देखेंगे। तो महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल, इसमें मैक्सिमम नंबर है पॉपुलेशन जो शहरों में रहते हैं। महाराष्ट्र में 50 मिलियन मतलब 5 करोड़ के आसपास लोग शहरों में रहते हैं, जो टोटल अर्बन पॉपुलेशन का 13% है। देखो वैसे तो पॉपुलेशन सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश में है, लेकिन शहरों में रहने वाले मैक्सिमम लोग जो हैं वो महाराष्ट्र में हैं। और गोवा का सबसे ज्यादा जो है मोस्ट अर्बनाइज्ड स्टेट 62% है। नेशनल नेशनल कैपिटल टेरिटरी दिल्ली और चंडीगढ़ की, वो यूनियन टेरिटरी की बात नहीं कर रहे हैं, गोवा की बात कर रहे हैं। तो स्टेट्स में परसेंटेज वाइज सबसे ज्यादा गोवा के अंदर है। और कुछ ऐसी स्टेट्स हैं जहां 40% से ऊपर है, वो हैं तमिलनाडु, केरला, महाराष्ट्र, गुजरात, जिनमें 40% से ज्यादा हैं। और नॉर्थ ईस्ट की स्टेट मिजोरम में 51% जो है वो अर्बन पॉपुलेशन है। कुछ स्टेट्स काफी पीछे हैं, जैसे बिहार, उड़ीसा, असम, उत्तर प्रदेश वो पीछे हैं। तो दिल्ली और चंडीगढ़ में अर्बन पॉपुलेशन जो है वो 97% से ऊपर है। ये देखो एक मैप आप देखेंगे, इसमें आपको डायग्राम में नजर आएगा कि कौन सी परसेंटेज कहां पे ज्यादा है। तो 40% प्लस जो अर्बन एरिया है वो इन स्टेट्स में है, महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु, केरला, इनमें ज्यादा है। Followed by you know north में थोड़ा सा कम है, 25% से कम राजस्थान, उत्तर प्रदेश, इसमें आपका परसेंटेज कम है। उत्तर प्रदेश को कंफ्यूज मत करना, number wise Uttar Pradesh second number पे है कि जितने लोग रहते हैं 4 करोड़ शहरों में रहते हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा, 20 करोड़ से तो ऊपर है। तो परसेंटेज वाइज उसमें 20% 25% लोग ही शहरों में रहते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर। अब देखिए जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, आप जानते हैं पेरिस अकॉर्ड जो 2015 में आया था, पेरिस एग्रीमेंट जो 2030 तक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जिसको एजेंडा 30 बोलते हैं, हमें कंप्लीट करना है। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में 17 गोल हैं, 17 गोल। उन 17 गोल्स में से एक जो गोल है गोल नंबर 11, वो बेसिकली अर्बन प्लानिंग को प्रमोशन से रिलेटेड है। वो अर्बन प्लानिंग को प्रमोट करने से रिलेटेड गोल है गोल नंबर 11। दो और चीजें आपको पता करनी है, एक यूएन हैबिटेट, यूएन हैबिटेट जो है वो उस बेसिकली चीज से डील करता है कि शहरीकरण कितना हुआ है। तो नया अर्बन एजेंडा जो है वो यूनाइटेड नेशन का हैबिटेट लेके आया है और ये बेसिकली अडॉप्ट किया गया था 2016 में।
और यूएन हैबिटेट 2020 ने ये सजेस्ट किया कि जो स्पेशल कंडीशंस हैं सिटी की वो सोशो इकोनॉमिक और एनवायरमेंटल वेलबींग से रिलेटेड हैं। तो यूएन हैबिटेट भी इसी चीज से रिलेटेड एक बेसिकली रिपोर्ट होती है आपकी जो शहरीकरण या urbanization से रिलेटेड है। पेरिस एग्रीमेंट और नेशनली डिटरमिन्ड कंट्रीब्यूशन, वो हमने पेरिस एग्रीमेंट में डिस्कस किया था कि क्योटो प्रोटोकॉल में तो लीग आपने <clears throat> टारगेट दे दिए थे डेवलप्ड कंट्रीज को कि आपने इतना परसेंट मीट करना है, लेकिन पेरिस एग्रीमेंट जो हुआ था 2015 में, उसमें हर कंट्री को ये ऑप्शन दिया गया था कि आप अपने हिसाब से अपना टारगेट डिसाइड कर सकते हैं। तो नेशनली डिटरमिन्ड कंट्रीब्यूशंस उसमें आपकी फिक्स हुई थी। इंडिया के कुछ इनिशिएटिव urbanization से जो रिलेटेड हैं वो ये प्रोग्राम्स हैं जो अर्बन डेवलपमेंट से रिलेटेड हैं इंडिया के। स्मार्ट सिटी, अमृत मिशन, स्वच्छ भारत मिशन, हृदय, प्रधानमंत्री आवास योजना, ये कुछ ऐसे प्रोग्राम हैं जो इंडिया में urbanization से रिलेटेड हैं। और गवर्नमेंट के जो इनिशिएटिव हैं स्लम ड्वेलर से लेके या अर्बन पुअर से रिलेटेड वो ये हैं, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना और आत्मनिर्भर भारत, आत्मनिर्भर भारत अभियान, वो भी कहीं ना कहीं इससे रिलेटेड है कि हम इन जगहों पे रहने वाले लोगों के लिए कुछ करें और उनको ग्रो करवाएं। सो बेसिकली ये कुछ स्कीम्स हैं जो मेरे को लगता है आपको पता होनी चाहिए। स्मार्ट सिटी तो क्लियरली मेंशन है सिलेबस में, लेकिन बाकी भी जैसे जो स्कीम्स हैं हृदय वगैरह, उनका थोड़ा सा आइडिया हमें होना चाहिए। अर्बन, अब ये देखो ये ऑब्जेक्ट, ये सब्जेक्टिव टाइप में इस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम करेगा कि क्या सिग्निफिकेंस है अर्बन लिविंग से रिलेटेड। अर्बन एरियाज में क्यों रहना चाहते हैं लोग, जबकि वो महंगा भी होता है, वो क्राउडेड भी होता है, तो क्यों रहना चाहते हैं? नंबर वन, अच्छी फैसिलिटीज के लिए, वहां पे पढ़ाई को लेके या आपका हेल्थ को लेके वहां पे अच्छी फैसिलिटीज होती हैं बच्चों के लिए और सबके लिए अच्छी फैसिलिटीज होती हैं। नंबर टू, आपको यहाँ पे बहुत सा इंफॉर्मेशन मिलता है क्योंकि यहाँ पे मोड ऑफ जो इंफॉर्मेशन है वो अच्छे डेवलप्ड होते हैं, दूसरों से इंफॉर्मेशन मिलता है, कई इंस्टीट्यूट से इंफॉर्मेशन मिलता है, और इंटरनेट कनेक्टिविटी अब तो शहरों में के साथ साथ गांव में आ गई है, लेकिन शहरों में ये फैसिलिटीज होती थी पहले, इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबिलिटी, ट्रांसपोर्टेशन अवेलेबिलिटी, आपका जो इंटरनेट अवेलेबिलिटी, तो ये अच्छा डेवलप होता था, तो वहां पे बेनिफिट मिलता था। ये कुछ रीजंस थे जिनकी वजह से लोग शहरों में जाना चाहते थे, लेकिन कुछ इश्यूज भी हैं, कुछ प्रॉब्लम्स भी हैं शहरों से रिलेटेड, जैसे पॉपुलेशन प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है दिल्ली जैसे शहर की अगर बात करें, और स्लम एरिया आपके डेवलप होते जाते हैं। स्लम एरिया जहां कोई शहर बनता है उसके आसपास चीप एरियाज में स्लम बन जाते हैं, हाउसिंग इनएडिक्वेट होती है और डेवलपमेंट प्लान्ड नहीं होता है, और पेंडेमिक इंड्यूस, जैसे पेंडेमिक आया तो उसमें भी बहुत से इश्यूज क्रिएट हुए थे, तो वेलफेयर स्कीम्स जो हैं वो इंक्लूसिव नहीं होती, मतलब सब लोगों को इक्वल बेनिफिट नहीं मिलता वेलफेयर स्कीम का, तो ऐसे कुछ इश्यूज भी आपके शहरीकरण से रिलेटेड इश्यूज होते हैं। अब देखो जब हम बात करते हैं urbanization की तो पॉइंट आता है सस्टेनेबल urbanization.
सस्टेनेबल urbanization का मीनिंग क्या है, किस चीज को बोलते हैं सस्टेनेबल urbanization? Urbanization तो शहरीकरण है, लेकिन सस्टेनेबल urbanization क्या चीज है अगर हम देखें तो हाउसिंग अच्छी होनी चाहिए, प्रोडक्टिविटी निकलनी चाहिए लोगों की जो वहां पे रह रहे हैं, अपॉर्चुनिटीज उनको होनी चाहिए, हेल्थ केयर अच्छा होना चाहिए, एजुकेशन अच्छा होना चाहिए। शहरों में तुम इन चीजों के लिए जाते हो, लेकिन ये चीजें मिलनी चाहिए। अब आपने देखा है कि बहुत से लोग शहरों में आ जाते हैं फॉर गेटिंग द फैसिलिटीज, लेकिन उनको वो मिलती नहीं, इसलिए वो स्लम एरियाज डेवलप होना स्टार्ट हो जाते हैं। स्लम एरियाज में लोग रहना स्टार्ट कर देते हैं और उनको क्वालिटी ऑफ लाइफ वैसा नहीं मिलता। तो ये जितने भी सस्टेनेबिलिटी से रिलेटेड टर्म्स हैं, ये शहरों में आपको बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट है सस्टेनेबिलिटी चीज के ऊपर फोकस करना। सस्टेनेबल urbanization सक्सेसफुल डेवलपमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे क्या होगा, अर्बन जो ग्रोथ है वो प्रॉपर तरीके से मैनेज होगी। सो जो टर्म है urbanization, उसके साथ सस्टेनेबल urbanization अगर लगा दिया जाए तो इसका मतलब ये होगा कि जो भी शहर बनेंगे वो वेल प्लान्ड बनेंगे, अच्छी फैसिलिटीज वहां होंगी और इंक्लूसिव ग्रोथ होगा कि जो भी वहां लोग रहेंगे उनको इक्वल ग्रोथ होगा। ऐसा नहीं कि विदाउट प्लानिंग आप शहरों को डेवलप करेंगे, अमेनिटीज में वहां पर ट्रबल आएंगी या जो लोग हैं वो आपके स्लम्स में रहेंगे, वो नहीं, अच्छे क्वालिटी ऑफ लाइफ वहां पर मिलना चाहिए। Improving access to health facilities and welfare scheme, ये भी जब शहरीकरण हो तो इसको फोकस करना है। नए अप्रोच क्या क्या हैं urbanization से रिलेटेड, तो उसके ऊपर भी गवर्नमेंट फोकस कर रही है। बॉटम अप अप्रोच को फोकस कर रही है कि हम टॉप से नीचे की तरफ नहीं जाएंगे, हम बॉटम से ऊपर जाएंगे। उन लोगों को डेवलप करना स्टार्ट करेंगे जो सबसे निचले लेवल पे बैठे हैं, जैसे स्लम एरिया वाले लोग हैं, फिर ऊपर की तरफ को हम जाएंगे। अब इसमें दो टर्म्स आपको क्लियर होनी चाहिए, एक अर्बन स्प्रॉलिंग और दूसरा है अर्बन ग्रोथ। अर्बन स्प्रॉलिंग ये होता है कि जो आपका अर्बन एरिया है वहां पे अनप्लान्ड एक्सपेंशन हो जाए एरिया का, कि जो शहर है उसके आसपास के एरिया डेवलप होना स्टार्ट हो जाए। मतलब एरिया से रिलेटेड जो डेवलपमेंट है उसको स्प्रॉलिंग बोलते हैं, और जो लोगों की पॉपुलेशन से रिलेटेड है उसको अर्बन ग्रोथ बोलते हैं। मैं एक एग्जांपल लेता हूं। सपोज आपका कोई शहर है जिसका एरिया है 10 स्क्वायर किलोमीटर, ये है एरिया, इसके अंदर पहले 100 लोग रहते थे, इसके अंदर 100 लोग रहते थे। अब बाहर से माइग्रेट हो गए, अब कुछ और लोग आ गए और 200 लोग हो गए, फिर और कुछ माइग्रेशन हुई, पॉपुलेशन बढ़ी और लोग बढ़ गए। एरिया नहीं बढ़ रहा है, लोग बढ़ रहे हैं, इसको urbanization बोलते हैं, अर्बन ग्रोथ बोलते हैं। अब ये अर्बन स्प्रॉलिंग क्या होता है, ये 10 स्क्वायर किलोमीटर एरिया था, 100 लोग थे, अब 100 लोग और आगे वो आसपास रहना स्टार्ट कर दिए, उन्होंने आसपास का एरिया में रहना स्टार्ट कर दिया, इसको स्प्रॉलिंग बोलते हैं। मतलब कैंपस का बढ़ जाना, शहर का बढ़ जाना, फैल जाना, उसको स्प्रॉलिंग बोलते हैं। और इसी में स्लम एरिया भी आता है। तो स्प्रॉलिंग जो है वो अर्बन ग्रोथ का ही एक पार्ट है, लेकिन उसका नेगेटिव पार्ट है। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, उसका नेगेटिव कंसीक्वेंसेस है। उससे आपका ट्रैफिक कंजेशन आता है, वाटर पोल्यूशन, एयर पोल्यूशन होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर इश्यूज आते हैं, ये सारे के सारे स्प्रॉलिंग से रिलेटेड इश्यूज हैं।
और इसीलिए आज की डेट में हम बात करते हैं स्मार्ट सिटीज की, स्मार्ट ग्रोथ की, कि जब हम ग्रोथ करें, जब हम शहरीकरण करें तो ये सारी एमिनिटीज वहां पे प्रोवाइड की जा सकें। अब स्मार्ट सिटी से रिलेटेड दो चार चीजें मैंने आपको बताया कि जो आप क्लासेस कर रहे हैं, ये जो आपको डॉक्यूमेंट मिला है ये मी, मेंस और प्री दोनों के लिए है। तो इसमें प्री के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि 2015 में स्मार्ट सिटी मिशन आया था, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम था, स्पेशल पर्पस व्हीकल थे, 100 सिटीज को डेवलप करेंगे और स्मार्ट सिटी के अंदर जो मेन थीम थे वो ये थे कि हम लोग ई गवर्नेंस या सिटीजन्स को सर्विस देंगे, वेस्ट मैनेजमेंट ढंग से करेंगे, वाटर मैनेजमेंट करेंगे, अर्बन मोबिलिटी को एनहांस करेंगे, एनर्जी मैनेजमेंट करेंगे। तो स्मार्ट सिटी के अलग अलग कंपोनेंट यहाँ पे थे। और ये 2015 में जो नई गवर्नमेंट आई थी 2014 में, तो वहां से स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट चला था। और अब ये स्मार्ट सिटी 2023 में बेसिकली मेरे को लगता है कि 100 सिटीज को इनको कंप्लीट किया गया है और स्मार्ट सिटी प्रोग्राम ये था। तो ये जो आपको स्लाइड आपके यहाँ पे दिख रही है, इस स्लाइड्स को ढंग से करना, ये आपके सारे का सारा स्मार्ट सिटी का कंक्लूजन है। सो स्मार्ट सिटी का मिशन का जो पर्पस था, लोगों को क्वालिटी ऑफ लाइफ प्रोवाइड करना, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करना, decent quality of life provide करना, और बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो वाटर सप्लाई, इलेक्ट्रिसिटी इससे रिलेटेड है वो लोगों को प्रोवाइड करना, ये स्मार्ट सिटी सारे का सारा हमारा प्रोजेक्ट था। ऑब्जेक्टिव इसके ये थे कि आप बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करोगे सिटीज का, और जिससे क्वालिटी ऑफ लाइफ लोग लीड कर पाएं और सस्टेनेबल एंड इंक्लूसिव डेवलपमेंट लोगों का हो, इंक्लूसिव डेवलपमेंट हो, that is what is to be done. और ये एक एग्जाम्पल सेट करेगा जो बाकी सिटीज के लिए होगा। और इसको तीन मॉडल से देखा जाता है, retrofitting, redevelopment and green field. Green field means बिल्कुल नए तौर से स्टार्ट करना, रीडेवलपमेंट मींस ब्राउन फील्ड, मतलब पहले वहां पे कोई चीज बनी है हम उसको दोबारा से एस्टेब्लिश कर रहे हैं, और रिट्रोफिटिंग मींस ऑलरेडी बिल्डिंग बनी है उसी को ठीक कर रहे हैं। तो बिल्कुल स्क्रैच क्लीन स्लेट वो होता है आपका ग्रीन फील्ड। ऑलरेडी बिल्डिंग बनी है उसको डिमोलिश करके दूसरी बना देना वो है रीडेवलपमेंट, और रिट्रोफिटिंग बिल्डिंग को हमने डिमोलिश नहीं किया उसी को ठीक बना दिया। ये तीन स्टेप्स हैं। और core infrastructure element smart cities के ये हैं। वाटर होना चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी होनी चाहिए, सैनिटेशन होना चाहिए, ये सारे कंपोनेंट स्मार्ट सिटी के अंदर होने चाहिए। और इसको मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन डेवलपमेंट देख रहा है, ये भी आपको आइडिया होना चाहिए। अब कुछ कंसर्न्स हैं, कुछ चैलेंजेस हैं कि स्मार्ट सिटी से ही पूरा कंट्री डेवलप हो जाए ऐसा नहीं हो सकता। 100 सिटीज को डेवलप कर देने से कंट्री डेवलप नहीं हो जाएगा, बहुत से चैलेंजेस आएंगे और ये आइलैंड ऑफ डेवलपमेंट बन जाते हैं स्मार्ट सिटीज। हमें पूरे कंट्री को डेवलप करना है। वे फॉरवर्ड क्या है कि ये जो आपका स्मार्ट सिटीज है ये बेसिकली आपका एक एग्जाम्पल हो सकता है, लेकिन पूरे कंट्री को अगर हमें urbanization ढंग से करनी है तो हमें पूरी कंट्री में फैसिलिटीज प्रोवाइड करनी पड़ेंगी जो बिना प्राइवेट सेक्टर की इन्वॉल्वमेंट के नहीं हो सकता। मैंने आपको बताया है कि ये डॉक्यूमेंट प्री और मेंस के लिए है, लेकिन जो लाल रंग से लिखा है वो प्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, उसके ऊपर फोकस करना है।
अब urban resource and urban environmental problems क्या हैं कि जैसे ही आप अर्बन डेवलपमेंट कुछ करना स्टार्ट करते हैं तो एनवायरमेंटल इश्यूज आते हैं। जैसे हम जानते हैं 55% वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है वो अभी सिटीज में रहती है 2018 में। तो ऑब्वियसली आपका जब आप सिटीज बनाएंगे तो एनवायरमेंटल क्राइसिस आएगा और जिन कंट्रीज में अभी सिटीज की डेवलपमेंट होनी है वहां पे ये और भी इशू आ सकता है। 72% green, green, global green house gas emission जो है वो सिटीज से रिलेटेड है और हम जैसे चाहते हैं कि 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर से ना बढ़े, ग्लोबल वार्मिंग इससे ज्यादा ना हो, तो शहरों को बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल करना पड़ेगा। अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो 2/3 आज का जो एमिशन है उसको इंपैक्ट करता है। जो भी आपका ग्रीन हाउस गैसेस का 2/3 एमिशन है वो अर्बन से रिलेटेड है। बहुत से ऐसे इश्यूज हैं जो अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड हैं, जैसे क्लाइमेटिकली वो नॉन फ्रेंडली है, क्लाइमेट के हिसाब से वो ठीक नहीं है, ओल्ड प्लानिंग टेक्निक्स को फॉलो किया जा रहा है, नई टेक्निक्स को फॉलो नहीं किया जा रहा है, और जब भी कोई चीज़ को इंप्लीमेंट करना है तो डिले होता है। ये शहरीकरण से रिलेटेड कुछ इश्यूज हैं जो इवेंचुअली प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। एक डॉक्यूमेंट नीति आयोग ने बनाया था जिसको अर्बन प्लानिंग रिफॉर्म्स बोलते हैं। ये वही चीजें हैं जो हमने डिस्कस की हैं, लेकिन इसके अंदर कुछ डाटे हैं जो आपको इंपॉर्टेंट है, वो डाटा आपको पता होना चाहिए। जैसे सेंसस 2011 के हिसाब से 31% अर्बन पॉपुलेशन है इंडिया के अंदर, और इसमें सारी चीजें जो हमने पीछे डिस्कस की वो दोबारा से बताई गई हैं इसी डॉक्यूमेंट के अंदर। स्टेट वाइज कौन सी स्टेट 40% से ऊपर हैं, कौन सी स्टेट्स आपकी बहुत कम शहरीकरण है, वो सारा इसमें डिस्कस किया गया है। और इसमें कुछ ग्रोथ टारगेट्स भी नीति आयोग में रखे गए हैं। जैसे हम 2024 तक 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनना चाहते थे, वो डिले हो चुका है, वो 2027 तक अब गवर्नमेंट प्लान कर रही है जिसमें बन सकता है। नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन की बात की गई थी इसके अंदर, जो एक बेसिकली इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलपमेंट करने से रिलेटेड था। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 11 को जो इंडिया है उसको एग्री करता है, पेरिस एग्रीमेंट को एग्री करता है, यूएन हैबिटेट को भी एग्री करता है। कुछ रिकमेंडेशंस दी गई थी इस प्लानिंग डॉक्यूमेंट में जो मेंस के लिए आपको इंपॉर्टेंट है, प्री के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फ्रेंड्स, जो मैंने आपको बताया था कि कुछ स्कीम्स हैं जो अर्बन डेवलपमेंट से रिलेटेड हैं, उनको एक बार जरूर देख के जाना। स्मार्ट सिटी हमने डिस्कस किया, अमृत मिशन किससे रिलेटेड है, स्वच्छ भारत किससे रिलेटेड है, हृदय किससे रिलेटेड है, प्रधानमंत्री आवास योजना किससे रिलेटेड है, इसको गो थ्रू करके जाना। कैरिंग कैपेसिटी क्या होती है, मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल जो किसी शहर में रह सकते हैं सो that शहर एक्सप्लॉइट ना हो, उसको कैरिंग कैपेसिटी बोलते हैं। इसके अंदर नेचुरल रिसोर्स की exploitation, infrastructure, socio economic factor, ये दो तीन चीज आती है। तो ये आपका कैरिंग कैपेसिटी से रिलेटेड डोमेन है, जो आपका कैरिंग कैपेसिटी का मीनिंग है क्या होता है उससे रिलेटेड है। और किसी भी शहरीकरण को जो हम डेवलप करते हैं तो आपका कैरिंग कैपेसिटी से बियॉन्ड नहीं होना चाहिए। इसको पढ़ने के बाद डॉक्यूमेंट को कुछ क्वेश्चंस हैं जिनको आप एक बार लगाना, जो क्वेश्चन आपको दिए गए हैं ऑब्जेक्टिव टाइप में किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ये स्लाइड को रोक के इन क्वेश्चंस को आप एक बार करें सो that आपको आइडिया लगे कि ऑब्जेक्टिव टाइप में किस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम किए जा सकते हैं।
ओके फ्रेंड्स, सो ये टॉपिक था आपका स्मार्ट सिटी urbanization से रिलेटेड। पढ़ते रहो YourPedia के ऊपर। असिस्टेंट एनवायरनमेंट इंजीनियर का जो सिलेबस दिया हुआ है हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन का, बहुत डिटेल में है। Please revise it and I am very sure you will score good in that. Thank you.